को हर हर महादेव। आप सभी का हमारे चैनल shiv katha upay पर बहुत बहुत स्वागत है। जय माँ लक्ष्मी। कैसे हैं आप सब? हम आशा करते हैं मित्रों आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, आप सभी जानते हैं दिन शुक्रवार 11 अगस्त सावन और अधिक मास की बड़ी एकादशी तिथि है। आप सभी जानते हैं एकादशी तिथि और सावन का इस महापर्व पर अधिक मास के समावन समापन से पूर्व अधिक मास अब 16 अगस्त अमावस्या से समाप्त हो जाएगा। पूरे 19 साल के बाद ऐसा हुआ है कि जब अधिक मास और सावन एक साथ आए हैं तो सावन और इस अधिक मास की एकादशी पर यदि आप माता लक्ष्मी को अपने घर में आमंत्रित करना चाहते हैं, चाहते हैं कि आपके घर में हमेशा सुख शांति और बरकत बनी रहे, अपने घर में धन की बरकत चाहते हैं, तो इस एक उपाय को आप अवश्य ही करिएगा। पूजनीय पंडित जी ने शिव महापुराण कथा में विशेष रूप से वर्णन किया है। यदि आपके घर में बहुत अधिक कलेश रहता है, छोटी-छोटी बातों पर वाद विवाद हो जाता है, तो ऐसी परिस्थिति में शुक्रवार 11 अगस्त सावन और अधिक मास की एकादशी पर माता तुलसी में आपको एक छोटी सी चीज बांध देनी है। क्या है वह चीज, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार मेरी आवाज को सुन रहे हैं, तो चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए, जिससे कि हमारा जब भी कोई नया वीडियो आएगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त होगा। क्या करना है आपको, सुबह से लेकर रात्रि 8 बजे के पूर्व भी आप इस उपाय को कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिए कि सूर्यास्त से पहले ही कर लें। इस उपाय के लिए आपको अपने लंबाई का कलावा चाहिए होगा, जो लाल धागा आता है कलावा या मौली, वो चाहिए होगा आपको। अपनी लंबाई का ले लें और उसमें आपको 11 गांठें लगानी है। एकादशी है, 11 दिन होते हैं एकादशी तिथि पर, तो 11 गांठें आपको लगानी है और 7 बार अपनी उस कामना को दोहराते हुए माता तुलसी में आपको बांध देना है। और कलश में थोड़े से, थोड़ा सा आपको एक चुटकी हल्दी, जी हाँ, एक चुटकी हल्दी माता लक्ष्मी का स्वरूप, उसमें कलश में जल के साथ मिश्रित कर अब इस जल को माता तुलसी को आपको अर्पित करना है। 11 बार परिक्रमा करके ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का उच्चारण कर परिक्रमा करें। आपकी कामना माता तुलसी अवश्य ही पूर्ण करेंगी। धन्यवाद दर्शकों। हर हर महादेव।